पाउजी नमस्ते कैसे हैं आप कैसे आना हुआ एहमदाबाद से देखें सब मैंने राजिस्तान से बात करी कश्मीर से बात करी अब मैं एहमदाबाद की तरह हूँ आपका तो सब बढ़िया है अमन चाहन है कोई दिक्कत तो होगी नहीं नहीं अधिक्कत हो परत सोचनते क्यों अधरा तुर्ण सोच के बोला आपने सब बढ़िया बढ़िया जरूर है लेकिन फिर प्रतीक बाइगी बीशी साल का हुए अजाजी से पहले का जन्मा हुआ लिए लिए हिंदू पाकिस्टान पाकिस्टान लीजी हिंदू मुसलमान कि बड़े मैं थे देखें साथ-एठाट साल का था तब से याददास प्रण क्राबे देखें पकिस्तां से या ओँ आध के पकिस्तां उसर ना के इंडुस्तान और उसके बाद मैं सारे प्रधानमंट्री देख लिए सारी पार्टियां देख लिए और आज ही एक नहीं पार्टी जो आई है दो पाल साल से इनको भी देख रहा हूं तो क्या कुछ कहना चाहते हैं अब मुझे सवाल का जबाब दीजे तो अगर आगर आप कहते हैं अगर कॉंग्रेस ने दम कर लड़ा होता तो बीजे पी जी जाती मैं यह कहता हूं कि कॉंग्रेस अपने लिए लड़ रही थी बाकि सारे लोग अपने लिए लड़ रहे थे इस समय देश के अंदर जो मौल बन गया है वो भाजबपा के खिलाब मौल बन रहे हैं और अब सारी विरोधी पार्टियां पिछले अन्वहों के अधार पर एक होना चाहते हैं वो कब हो जाएंगे मारूब नहीं अच्छा ये मोदी जी को क्यों हो रहना चाहते हैं तो मैं बहुत सवा मेले बाद लोटा हूं बड़ी तबियत से शो कर रहा हूं मैं नहीं बस उत्ता ही जित्ता बद बत्तमीजी ना लगे उससे जादा नहीं मैं ये सवाल पूछना चाहता हूं आपने जो सवाल पूछा कि मोदी जी के खिलाफ क्यों है सारे लोग मैं जानना चाहता हूं क्यों आपको क्यों लगता है कि मोदी जी के खिलाफ है सारे लोग दो कारेन मोटे पहला सबसे बड़ा कारेन ये है कि मोदी जी इतने अच्छे इतने बड़िया हैं हिंदू है देश को आगे ले जाना चाहते हैं फिर भी आगे तो क्यों आगे तो क्यों हार गे पिछले चार दिन से यहां किनाट प्रेज में घुमड़ा हूं अच्छा आपको भी आदत पड़के किनाट में इसकी मैं तो कल जा रहा हूं आज के प्रोग् क्यों जा आदमीं जानता पब्लिक सिवाए गणी क्वढ़न के यह यह कर रहा हूं Dhe पूमन इतनी देर नहीं रुकता हूं किसी के पास माइक नहीं रुकता हूं लेकिन मैं रुक रहा हूं जानना चाहता हूं जो शक्स 82 साल का है वो एनलेसिस कर रहा है और मैं सुनना चाहता हूं पुरा देश सुनना चाहता है दूसरा कारण मैं आपके पास तीन साल पहले से आना चाहता था देकि नहीं आया और आज इसलिए आया हूँ कि आज एक ऐसा मोड आ गया है कि मुझे मेरा विचार रखना पड़े गा बहुत अची बात है बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया जी दूसरा करण लगिए इस देश की असरी समश्या बाजपा कंगरेस आम अदमी पार्टी या हिंदू या मुसलमान या मंदेर या मजिद यह नहीं है यहां पर बहुत कुछ है खजाना है बहुत बहुत खजाना है माइन्स हैं, पैसा है, वर्कपोर्स है, जवान लड़के लड़कियां है, उन्नटी करने की सोच रखते हैं, पुरानी संस्कार है, सब कुछ है, लेकिन एक चीज नहीं है, और वो यह कि यहाँ पर पॉपुलेशन रोकने का कोई उपाय किसी निखिया है.